फ्रेंड्स, आज मैं सूजी से बहुत ही मज़ेदार नाश्ता लेकर आई हूँ। इसका बनाने का तरीका भी एकदम यूनिक है और खाने में ये इतना टेस्टी लगता है कि आप बाकी सारे नाश्ते भी भूल जाएंगे। आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। Simple and unique kitchen को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट रेसिपीज़ की अपडेट्स देखते रहने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक भगोना या बड़ा मिक्सिंग बाउल आप ले सकते हैं। इसमें मैंने दो कप सूजी डाल दी है। इसके साथ इसमें एक कप दही और डेढ़ कप पानी मैं डाल देती हूँ। हाल फिलहाल मुझे डेढ़ कप पानी इनफ लगता है, इसलिए मैंने डेढ़ कप पानी यूज़ किया है। बाद में अगर मेरे को ज़रूरत लगेगी, जैसे कि सूजी ज़्यादा गाढ़ी लग रही होगी, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दूँगी। इन सबको मैं अच्छे से मिक्स करते हुए एक बैटर जो है वो बनाकर तैयार कर लेती हूँ। देखिए मेरा दही, पानी, सूजी सब अच्छे से मिक्स हो गई है। अब मैं इसे ढक कर सेट होने के लिए साइड से रख देती हूँ, तब तक अपनी बाकी की तैयारी कर लेती हूँ। तो मैं यहाँ स्टफिंग बनाती हूँ। उसके लिए गैस पे कढ़ाई रखी, उसमें मैंने थोड़ा ऑयल गरम किया और ऑयल में मैंने डाल दिया जीरा और ब्लैक मस्टर्ड सीड्स यानी कि राई, और इन दोनों को थोड़ा सा भून लिया। इसके बाद इसमें मैंने ली है ये कट की हुई अनियन, ये डाल दी है। प्याज आपकी ऑप्शनल रहती है, अगर आप खाना पसंद करें तब भी डालें, अगर आप नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इधर मैंने अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बनाकर तैयार रखा था, तो वो भी मैंने इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से मैं भून लेती हूँ। ये सब चीज़ें मेरी अच्छी तरीके से भुन गई हैं। तो गैस को मैं सिम करती हूँ और मसाले डालती हूँ, जैसे कि मैंने इसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, उसके बाद धनिया पाउडर और लास्ट में ये अमचूर पाउडर डाल दिया है। ये सारे मसाले डालकर भी इन्हें खूब अच्छे से भून लेती हूँ। ये सारे मसाले वगैरह भुन गए हैं तो अब मैंने यहाँ कद्दूकस किए हुए उबले आलू लिए हैं, वो डाल देती हूँ। मैंने आलू को अच्छे से कद्दूकस करके रखा था, वही आलू यूज़ कर रही हूँ कि हमें स्टफिंग में ऐसे ही तरीके से आलू को यूज़ करना होता है। और ये मेरे उबले हुए आलू हैं, इन्हें भी मैं खूब अच्छे से मिक्स करते हुए बिल्कुल ऐसा एकदम मैश सा कर लेती हूँ। वैसे तो ये ऑलरेडी कद्दूकस है तो ऑलरेडी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी स्पून से मैश करती हूँ। इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया और थोड़ा गरम मसाला डाल दिया। इसके बाद सारे मसाले मैंने अब इसमें डाल दिए हैं। तो अब इन सब चीज़ों को खूब अच्छे से मिक्स करते हुए अपनी स्टफिंग जो है वो फाइनल तैयार कर लेती हूँ। मेरी ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आने वाली है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी ये रेसिपी। तो ये देखिए मेरी सारी स्टफिंग जो है तैयार हो चुकी है। गैस को बंद करके मैं इसे रूम टेम्परेचर पे आने देती हूँ, मतलब ठंडा होने देती हूँ। जैसे ये मेरे रूम टेम्परेचर पे आ जाए, ठंडी हो जाए, हाथों को ऑयल से थोड़ा ग्रीस करती हूँ। थोड़ा थोड़ा पार्ट स्टफिंग का मैं हाथों में उठाती हूँ और इसको रोल करते हुए ओवल शेप देते हुए इसे तैयार कर लेती हूँ।
जैसे आप वीडियो में देख ही सकते हैं। इस तरीके की ओवल शेप देते हुए इसे मैंने तैयार कर लिया है और एक प्लेट में रखती जाती हूँ। सारी स्टफिंग की इसी तरीके से मैं तैयारी कर लेती हूँ। अब ग्लासेस लेती हूँ। ये तीन ग्लासेस लिए हैं मैंने स्टील के, इन्हें मैंने ऑयल से हल्का ग्रीस कर लिया है। हल्का हल्का ऑयल से मैं ग्रीस कर लेती हूँ ताकि हम अभी जो नाश्ता बनाने वाले हैं वो ग्लासेस में चिपके नहीं। तीन ग्लासेस में ही हमारा ये बन जाता है। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो और ग्लासेस यूज़ कर सकते हैं। इतनी देर में मेरी ये जो सूजी है वो भी बिल्कुल सेट हो गई है, इसे आप देख सकते हैं काफ़ी फूल कर आ गई है। तो अब मैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देती हूँ। ये स्वाद अनुसार नमक डाल के एक बार इसे मिक्स कर लेती हूँ। और इसमें अब मैं एक और इंग्रेडिएंट डालती हूँ, ये है मेरा बेकिंग सोडा। हाफ स्पून लगभग बेकिंग सोडा डाला है और बेकिंग सोडे के ऊपर हल्का सा पानी डालती हूँ। बहुत हल्का पानी डालना होता है, वैसे हमें नीड नहीं होती पानी की। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो अब मेरा ये बैटर परफेक्ट तैयार हो चुका है अपने नाश्ता बनाने के लिए। यहाँ मैंने एक कुकर या फिर आप जिसमें भी कोई चौड़ा बर्तन गैस पे रख दीजिए, इसमें मैंने थोड़ा पानी भर दिया और एक स्टैंड रख दिया ताकि हम इसके ऊपर प्लेट लगा के अच्छे से ग्लासेस रख सकें और पानी को गर्म होने के लिए छोड़ दिया। यहाँ पे मैंने बैटर लिया, ये जो ग्लासेस ग्रीस करके रखे थे ऑयल से, इसमें पहले थोड़ा सा बैटर फिल किया। फिर ये जो स्टफिंग मैंने बना के रोल करके रखी थी वो बीच में स्टफिंग लगा दी, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। और फिर बाकी बच्चे बैटर से इसे ऊपर से कवर कर दिया पूरे अच्छी तरीके से। देखिए बिल्कुल सेट कर लिया इसे ग्लास में। ऐसे ही करके तीनों ग्लासेस में इसको हमने तैयार कर लिया। एक एक करके सारे हम इसको तैयार कर लेते हैं। अब ये देखिए यहाँ पे पानी भी बॉईल हो गया है, तो एक प्लेट रख देती हूँ जिसमें तीनों ग्लासेस आसानी से आ जाएंगे और तीनों ग्लासेस को इसमें रख देती हूँ। हमें इसे भाप में ही पकाना होता है। अब इसको मैं ऊपर से लिड से कवर कर दूँगी। गैस को मीडियम से ही रखूँगी और इसको कुक होने दूँगी। पाँच सात मिनट बाद आप देखिए अपने आप ही फूल के आ चुका है, बिल्कुल कुक हो चुका है। अगर नहीं हुआ हो तो आप दो तीन मिनट और रुक सकते हैं। गैस को मैंने बंद कर दिया और गैस बंद करने के बाद इनको मैंने बाहर निकाल लिया ग्लासेस को और ठंडा होने दिया। जैसे ये बिल्कुल ठंडा हो जाए ताकि हम ग्लासेस आसानी से पकड़ सकें और इसमें से ये अपना नाश्ता जो है बाहर निकाल सके। नाइफ़ को चारों तरफ घुमाते हुए इसे मैंने बाहर निकाल लिया। बहुत आसानी से पूरा देखिए एक बार में ये मेरा नाश्ता जो है बाहर निकल के आ जाता है। और इनको मैं एक प्लेट में रखती जाती हूँ। इसी तरीके से तीनों ग्लासेस के रोल्स जो हैं मैं बाहर निकाल लूँगी। इसमें भी इसी तरीके से मैंने चाकू नाइफ़ को घुमाया ग्लास पे और ये देखिए बिल्कुल रोल निकल के आ चुका है।
ये मैंने तीनों रोल इसी तरीके से निकाल लिए हैं। अब मैं इसमें, आप चाहें तो इसे ऐसे ही कट करके खा सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा और तड़का दे रही हूँ, जैसे कि मैंने कढ़ाई गैस पे रखी, इसमें ऑयल गरम किया। ऑयल गरम होने के बाद इसमें मैंने डाल दी थोड़ी राई और राई को चटकने दिया। राई जैसे ही चटक जाए तो मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर इसमें मैं डाल देती हूँ। इनको थोड़ा सा मैंने भून लिया, गैस को मैंने सिम कर दिया है। अब इसी में मैं डाल दूँगी थोड़ी धनिया पत्ती, ये बारीक कट की हुई धनिया पत्ती है, धनिया पत्ती को भी इसमें ही थोड़ा भून लिया। अब ये जो अपना ग्लास मैंने रोल बनाया था उसको इसमें मैं रोल कर देती हूँ। ये आपके ऑप्शनल है, अगर आप इसमें और ज़्यादा तड़का दे के खाना चाहते हैं तो आप ऐसे कर सकते हैं, नहीं तो आप बिना इसे किए हुए भी बस कट करके डायरेक्ट खा सकते हैं। चारों तरफ रोल करके इसको प्लेट में निकाल लिया और इसके पीसेस कट कर दिए। तो ये थी मेरी आज की स्पेशल रेसिपी जो मुझे उम्मीद है आप सभी को पसंद आई होगी। देखिए वाओ, कितना यम्मी लग रहा है ये अंदर से भी। तो इस तरीके से मेरा ये नाश्ता बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं इसे सर्व करती हूँ। मुझे उम्मीद है आपने भी इसको एंजॉय किया होगा। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब मैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। Bye bye.